हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है abhinavbohre भाई और मैं आपके समक्ष दो सूचनाएं लेकर प्रस्तुत हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो भाई geography optional अर्थात भूगोल वैकल्पिक विषय की क्लासेस जो है वो स्टार्ट होने वाली हैं, बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं और ये बैचेस बेसिकली आपको UPSC (Mains) में 300 प्लस मार्क्स गेन करने के एम के साथ स्टार्ट करे गए हैं। फर्स्ट थिंग, बैचेस में क्लासेस जो है थर्टी फर्स्ट ऑफ मई से स्टार्ट हो जाएंगी। क्लासेस कंडक्ट मैं करने वाला हूं, यानी कि आपके पूरे सिलेबस को कवर हम आने वाले समय में करने वाले हैं। सो, अगर आपका वैकल्पिक विषय अर्थात आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट ज्योग्राफी है तो नो डाउट आप इन बैचेस के साथ जुड़ सकते हैं। हिंदी माध्यम में ये बैचेस उपलब्ध हैं, यानी कि मैं आपको हिंदी माध्यम में जो है लाइव बैचेस के माध्यम से geography optional अर्थात भूगोल वैकल्पिक विषय में असिस्टेंस देने वाला हूं। Fine, first thing. Next thing is कि अगर आपने अभी तक ये निश्चित नहीं करा है कि आपको कौन सा ऑप्शन लेना चाहिए तो एक नटशेल मैंने कुछ चीजें यहां पीछे लिख रखी हैं। पहली बात तो ये कि इस बात को समझ लें कि geography optional में ये वो सब्जेक्ट है जो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल is ये 300 प्लस मार्क्स अगर आप गेन करना चाहते हैं तो इस सब्जेक्ट में इतना पोटेंशियल है कि आप इजीली अगर इसे ठीक से कवर करते हैं then easily you can get the 300 marks. पहला। सेकंड पॉइंट याद रखिए कि geography optional सब्जेक्ट वो एकमात्र सब्जेक्ट है जो आपको इस प्रकार का असिस्टेंस दे सकता है कि आप प्री में अर्थात आपका जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा इसमें नियर अबाउट 30 से 35 क्वेश्चंस यानी कि 30 से 35 क्वेश्चंस हमेशा याद रखिएगा ये आते हैं बेसिकली ज्योग्राफी अर्थात भूगोल और पर्यावरण अर्थात एनवायरनमेंट से। तो भाई जो ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के प्रश्न हैं ये याद रखिएगा ये थोड़े टफ कैटेगरी के पूछे जाते हैं। और अगर मैं स्पष्ट शब्दों में कहूं तो हमेशा याद रखें कि जो ऑप्शनल है या फिर चलिए जीएस पर ही चर्चा करें तो याद रखिएगा जीएस के केस में आप पाएंगे कि जो पर्यावरण अर्थात एनवायरनमेंट पूछा जाता है ये एनवायरनमेंट बेसिकली किन तीन चीजों का संगम है, कॉन्फ्लुएंशियल एरिया है, इसे कहा जाता है बेसिकली जलवायु विज्ञान। अदर वन यानी कि जलवायु विज्ञान के अलावा आप पाएंगे बायोलॉजी यानी कि मानव और जीव भूगोल, जीव विज्ञान, और साथ ही लास्ट वन इज पर्यावरण।
अर्थात जिस सब्जेक्ट को UPSC पर्यावरण मानकर, एनवायरनमेंट मानकर पूछा करता है, याद रखिएगा वो सब्जेक्ट वास्तविकता में इन तीन सब्जेक्ट्स का मिश्रण है, इन तीन सब्जेक्ट से वो मिलकर बनता है। और हमेशा याद रखिए कि ये सब्जेक्ट टफ होता है। मतलब मैं अगर स्पष्ट शब्दों में कह सकूं इस बात को, तो जो पर्यावरण है UPSC का, दिस इज थोड़ा सा different from other, other subject से थोड़ा सा डिफरेंट है। आप डिफरेंशिएट नहीं कर पाएंगे कि एग्जैक्टली कहां पर यह पर्यावरण का प्रश्न लग रहा है और कहां पर यह जीव विज्ञान का या कहां पर यह जलवायु विज्ञान का प्रश्न है। मैं अगर आपको कहूं तो यह पार्ट खासकर हिंदी माध्यम के लिए खासा टफ हुआ करता है, परंतु होते प्रश्न ट्वेल्थ स्टैंडर्ड्स के ही हैं। ध्यान से समझिए इस बात को और कम ऑन इस चीज को फील करिए दैट ये सब्जेक्ट जब आप पढ़ते हैं ऑप्शनल में तो आप वहां पर ऑनर्स लेवल की पढ़ाई करते हैं, और जब आप ऑनर्स लेवल की पढ़ाई करेंगे तब के केस में आई थिंक आप अंदाज लगा सकते हैं इस बात का, इजीली यू कैन प्रेडिक्ट, आप आसानी से अंदाज लगा सकते हैं इस बात का कि भाई जब आप ऑनर्स लेवल तक की चीजें ऑप्शनल के केस में पढ़ेंगे तब के केस में आपको भूगोल से पूछे जाने वाले प्रश्न अर्थात ज्योग्राफी से पूछे जाने वाले प्रश्न और पर्यावरण से पूछे जाने वाले प्रश्न ये आपको बेहद ही आसान लगने वाले हैं। यानी कि आपके प्री में अल्टीमेट एक्सक्लूसिव असिस्टेंस देने वाला सब्जेक्ट है ज्योग्राफी। सो फर्स्ट रीजन के क्यों आपको चुनना चाहिए geography optional, तो उसका एक answer is this. Second thing याद रखिए कि इसके सिलेबस को अगर मैं आपके सामने कुछ डिफाइन करना चाहूं तो थोड़ा ध्यान से आप यहां देखने का प्रयास करिएगा। आप पाएंगे कि सब्जेक्ट में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स कह लीजिए, पार्ट कह लीजिए पढ़ने मिलते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहां कन्वेंशनल पार्ट लिख रखा है। जस्ट इतना करें कि जो बात मैं आपसे शेयर कर रहा हूं इसकी पहले सत्यता की जांच कर लें दैट मैं सही कह रहा हूं या नहीं। फर्स्ट थिंग याद रखिए कि UPSC अपने प्री मेंस दोनों ही स्टेजेस में जिन टॉपिक्स को मैंने यहां लिख रखा है इससे कितने प्रश्न पूछा करती है, प्लीज आप इसे जाकर एक बार चेक करें, इसकी पुष्टि करें। फर्स्ट थिंग याद रखिए, जियोमॉर्फोलॉजी बोले तो भू आकृति विज्ञान, इससे पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या, क्लाइमेटोलॉजी अर्थात जलवायु विज्ञान से, समुद्र विज्ञान से, इनसे पूछे जाने वाले प्रश्न प्री में प्लस मेंस में। सेकंड डायमेंशन, जरा इस पर ध्यान दीजिए, यहां पर लिखा हुआ है जीव भूगोल। यह याद रखिए कि जीव भूगोल और पर्यावरणीय भूगोल, एनवायरमेंटल ज्योग्राफी और बायोज्योग्राफी, इस नाम से जो चीजें आप इसमें पढ़ने वाले हैं ये क्रांतिकारी हैं, रिवॉल्यूशनरीज हैं। आप पाएंगे कि पर्यावरण से पूछे जाने जैसे प्रलयकारी प्रजनन विफलता, आपको लगेगा कि शायद ये प्रश्न कभी UPSC ने पूछा ही नहीं है। मैं दावे के साथ कहता हूं वो क्राउड जो बेसिकली UPSC के प्री के बाद गेट के पास खड़े होकर यह चर्चा करता है कि UPSC मंगल ग्रह से प्रश्न बनाती है, उस क्राउड के लिए यह आंसर है कि डियर वो प्रश्न इस स्थान से बिलोंग करते हैं। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जिसे आप आसानी से इस चीज को देख सकते हैं कि जो प्रश्न UPSC ने ऑप्शनल में पूछा, एक या दो वर्ष बाद उसे उसने जीएस में पूछा है। इसके बहुत सारे उदाहरण हैं। चाहे आप पराचुंबकत्व को देखें, पराचुंबकत्व जीएस में पूछा नहीं जाता था, ऑप्शनल में पूछा जाता था। अगले दो वर्षों के अंदर आपने उसे देखा कि यह पूछा गया बेसिकली जीएस में, प्रश्न प्री में भी आया। इसके अलावा जीव भूगोल के नाम पर या पर्यावरणीय भूगोल के नाम पर जो सेक्शन आप यहां पढ़ते हैं, वहां प्रलयकारी प्रजनन विफलता अर्थात कैटास्ट्रोफिक ब्रीडिंग फेलियर, इनसे प्रश्न पूछे गए हैं जहां पर बहुत सारे बर्ड्स के एग्स यानी कि उनके अंडे नष्ट हो गए पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन के कारण। अब इस प्रकार की चीजें जो अक्सर जीएस का स्टूडेंट नहीं पढ़ता, ऑप्शनल का स्टूडेंट इसे बेहद ही गहराई में जाकर पढ़ता है और इसका फायदा अक्सर मिला करता है जब आप प्री देने जाते हैं, यानी कि you are, आप हमेशा एक स्टेप अहेड होंगे उन सभी स्टूडेंट से जो केवल जीएस के माध्यम से प्री के प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। डन। अब जरा दूसरे पहलू पर नजर डालें। यहां आपको दिखाई दे रहा होगा कुछ टॉपिक्स मैंने लिख रखे हैं। ब्रॉडर सेंस में geography optional का सिलेबस है ये। आप यहां पाएंगे कि यहां कुछ वर्णित है, जरा इसे देखें। इसे कहा जाता है मानव भूगोल या ह्यूमन ज्योग्राफी। मैं कैसे आपको इस बात को शब्दों में समझाऊं कि पूरी UPSC की जर्नी में सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट इज मानव भूगोल या ह्यूमन ज्योग्राफी। ये सबसे प्रैक्टिकली दिखाई देने वाला सब्जेक्ट है। आप जरा इस बात पे और मेरे कथन को ध्यान से समझिए। जब आप इस कथन के साथ अपना आंसर राइटिंग करेंगे, सोच कर देखिए अंडरस्टैंडिंग नेक्स्ट लेवल पर होगी। कैसे? तो दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति या सबसे अधिक धनवान व्यक्ति, चलिए भारत के केस में बात करते हैं, जहां तक मेरा अंदाज है कि जो अंबानी हाउस है इसकी कीमत शायद दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग्स में से एक रही बिल्डिंग से ज्यादा है। यानी कि भारत की सबसे महंगी रहवासी बिल्डिंग के सामने दुनिया का सबसे बड़ा स्लम दिखता है। आप पाएंगे दोनों एक ही स्थान पर हैं, एक ही स्पेस पे हैं। यानी कि मानव भूगोल ये कहता है कि अगर किसी स्थान पर, ह्यूमन ज्योग्राफी ये कहती है कि अगर किसी स्थान पर धन का केंद्रीकरण है, आपको सामने उसके एक बड़ा स्लम दिखाई देगा। दुनिया का सबसे महंगा घर के सामने दुनिया का सबसे बड़ा स्लम स्थित है। एग्जैक्टली सामने नहीं है, पर यस एक ही प्लेस पर है, एक ही स्थान पर है। कारण ह्यूमन ज्योग्राफी। आप पाएंगे कि आपके शहर में आपको एक पुराना बस स्टैंड दिखाई देगा, आपको एक पुरानी अनाज मंडी दिखाई देगी, एक नया बस स्टैंड दिखाई देगा, पुराना रेलवे स्टेशन दिखाई देगा, सदर बाजार दिखाई देगा।
ह्यूमन सेटलमेंट। सदर बाजार के पास सिविल लाइन दिखाई देगी, सिविल लाइन में आपको अधिकारियों के घर दिखाई देंगे, सदर में आपको सबसे अधिक महंगी दुकानें दिखाई देंगी और उस स्थान से चलकर जाता हुआ एक रोड दिखाई देगा जो आपके सिटी के इंडस्ट्रियल एरिया तक जा रहा है, औद्योगिक क्षेत्र तक जा रहा है। सदर बाजार से चलने वाली उस रोड को ध्यान से देखें जो इंडस्ट्रियल एरिया की ओर जा रही है, बीच में एक बहुत ही पॉश बस्ती दिखाई देगी और आगे एक स्लम दिखाई देगा। वहां एक पुलिस थाना दिखाई देगा और वो पुलिस थाना स्लम के एरिया के लोगों को उस पॉश बस्ती में जाने से रोकेगा। नोटिस करिएगा, this is called human geography. Why human settlement, मानव बस्तियों का प्रकार भारत में इसी प्रकार से है। ये मुगल काल से लेकर वर्तमान तक है। प्रैक्टिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ज्योग्राफी मानव भूगोल का पार्ट है। इसी तरीके से आप ध्यान से देखें, आपको आर्थिक भूगोल दिखाई देगा। अब आर्थिक भूगोल और राजनीतिक भूगोल पर अगर मैं थोड़ा सा लाइट डालूं, थोड़ा सा प्रयास करूं इस बात को एक्सप्लेन करने का कि ये कितने महत्वपूर्ण हैं, तो केवल इतना समझिए कि आप जिस सब्जेक्ट को कहा करते हैं कि ये इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय संबंध है, मैं आपसे कहूं तो एक लाइन है हेनरी किसिंजर की कि जो यूएसए है, हेनरी किसिंजर को चाणक्य कहा जाता है यूएसए की फॉरेन पॉलिसी का। अगर मैं उनके शब्दों को रिपीट करूं बिना उसे किसी भी प्रकार से चेंज करे, तो याद रखिए कि हेनरी किसिंजर का स्टेटमेंट था ये कि भाई यूएसए की जो विदेश नीति है इसमें एक ही चीज स्थायी है और वो है यूएसए का मतलब। कोई भी यूएसए का अच्छा मित्र या स्थायी मित्र या शत्रु नहीं है, एक ही चीज स्थायी है यूएसए की फॉरेन पॉलिसी में, वो है यूएसए का मतलब। अर्थात जो भी संबंध होते हैं वो किसी मतलब पर आधारित होते हैं, चाहे वन टू वन रिलेशन हो यानी कि आपका और मेरा रिलेशन हो, या फिर ये रिलेशन हो दो देशों के बीच में। और दो देशों के बीच में रिलेशन एक इंटरेस्ट, एक मतलब से बनता है और वो मतलब एकमात्र है, that is आपका भूगोल, आपकी ज्योग्राफी। अक्सर आपने ये लाइन सुनी होगी कि रशिया हमेशा ये उम्मीद करता रहा कि ईश्वर शायद यूक्रेन और अदर यूरोप के बीच में एक पर्वत श्रेणी बना दे। अगर एक पर्वत श्रेणी उपस्थित होती यूक्रेन और यूरोप के बीच में, मैं दावे के साथ कहता हूं कि आज यूक्रेन और रशिया का वॉर नहीं हो रहा होता। राजनीतिक भूगोल, फाइन। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि इस बात पर जरा फोकस करिए, यह है भारत का जो मैप है, इसे ध्यान से देखें। आप पाएंगे कि भारत के मैप में जहां जहां अनुपजाऊ भूमि है, चाहे मैं आपसे राजस्थान के बाद यहां बीहड़ वाले एरिया, खासकर बीहड़ वाले क्षेत्र की आइए बात करते हैं, चंबल का बीहड़ वाला प्लेस अनुपजाऊ है, कोई मानव बस्ती नहीं, किसी भी प्रकार का जो है वो औद्योगिकरण नहीं, किसी प्रकार की कृषि नहीं, ना ही अच्छा ह्यूमन सेटलमेंट। बताइए मुझे दुनिया में किस स्थान के डाकू सबसे ज्यादा फेमस हैं?
चंबल के बीहड़ वाला एरिया, बैडलैंड टोपोग्राफी। इसी तरीके से ध्यान से देखिए तो आपको दिखाई देगा कि ये जो स्थान है मैं किसे मार्क कर रहा हूं। अगर आपने थोड़ा भी ज्योग्राफी पढ़ रखा होगा तो आपको पता होगा दैट ये पोर्शन है जहां पर इंडिया की रेड सॉइल का वितरण है। आप मुझे बताइए कि भारत में रेड कॉरिडोर या मैं कहूं वो स्थान कहां है जहां पर नक्सलबाड़ी मूवमेंट तेज है। जिस एरिया में रेड सॉइल है उस स्थान को रेड कॉरिडोर कहने का कारण वहां पर स्थित बेसिकली नक्सलबाड़ी मूवमेंट है, नक्सलाइट्स का होना है। अब जरा मुझे बताइए कि ड्रग्स की प्रॉब्लम कहां है, तो आप पाएंगे पंजाब वाले एरिया में। और पंजाब की नई प्रॉब्लम क्या है? पंजाब की नई प्रॉब्लम है शिवालिक से एरिया से आती हुई वो नदियां जो इसे बीहड़ में बदल रही हैं, छोस कहा जाता है इसे। फाइन, याद रखिए कि ज्योग्राफी is representative, geography हर एक चीज का कारण है। आप यहां ध्यान से देखिए तो अक्सर जो व्यक्ति है वो आतंकवाद को आतंकवाद को अक्सर व्यक्ति धर्म से जोड़ता है। आतंकवाद वास्तविकता में धर्म नहीं, भूगोल से जुड़ा हुआ है। आप यहां पाएंगे किसी भी भूभाग की अगर मैं चर्चा करूं तो जरा मुझे एक उदाहरण दें जहां आप स्पष्ट तौर पर कह सकें कि उस स्थान पर आतंकवाद वहां की ज्योग्राफी के कारण नहीं आया। हर वो प्लेस जहां पर आतंकवाद जन्मा, उस प्लेस को ध्यान से देखिए, वो अनुपजाऊ भूमि है। फर्टाइल एरिया में, ऐसे एरिया में जहां पर भूमि बहुत उपजाऊ है, बहुत ज्यादा उत्पादन है, उस स्थान पर आपको आतंकवाद का जन्म दिखाई नहीं देगा। कहीं ना कहीं भूगोल से कनेक्शन है। फाइन, यहां ध्यान से समझिए कि अगर मैंने आपसे कहा कि राजनीतिक भूगोल में आप और क्या पढ़ते हैं, तो आप इंटरनेशनल रिलेशन का आधार पढ़ते हैं। यानी कि अगर किसी स्टूडेंट को यह बात पता है कि भाई साउथ अमेरिका में आप पाए, ये बिल्कुल ध्रुव सत्य है कि जो लैटिन अमेरिका है इसका एक स्पष्ट जो है वो राजनीतिक स्टेटस है कि इस स्थान पर आप मानकर चलिए कि किन्हीं भी दो देशों के बीच में कभी भी बहुत अच्छी मित्रता या शत्रु ये कभी नहीं हो सकते। ना ही ये बहुत अच्छे मित्र होंगे, ना ही बहुत अच्छे शत्रु होंगे। वाई? Because geopolitics. चर्चा करेंगे किसी दिन। आप यहां पाएंगे कि वेनेजुएला और यहां गुआना का एरिया है, इनके बीच में संसाधनों के वितरण को लेकर हमेशा विवाद है। और याद रखिए कि जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स कहते हैं कि आने वाले 100 साल के अंदर आप पाएंगे यहां हर एक देश दूसरे देश के साथ लड़ाई कर रहा होगा रिसोर्सेज के लिए। फाइन, आप इस प्रकार से चीजों को समझेंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट के लिए बहुत डीप होगी। इंटरनेशनल रिलेशन आपके लिए वो सब्जेक्ट होगा जिस सब्जेक्ट में आपके उत्तरों की गहराई, आपके आंसर्स की डेप्थ अदर स्टूडेंट से बहुत ज्यादा होगी। इतना ही नहीं, प्रादेशिक भूगोल और भारत के भूगोल के नाम से, यानी कि इंडियन ज्योग्राफी और इंडिया की जो राजनीतिक भूगोल है, पॉलिटिकल ज्योग्राफी है, आप इसे समझेंगे, जहां आप समझ पाएंगे कि क्या कारण है कि नॉर्थ ईस्टर्न एरिया के लिए हम दूसरा टाइम जोन नहीं देते, जबकि उस स्थान पर मानवीय घड़ी, बायोलॉजिकल साइकिल ये खराब हो रही है लोगों की, इनफर्टिलिटी की समस्या हो रही है, संतान उत्पत्ति की समस्या तक हो रही है लोगों को, लेकिन भारत सरकार है कि एक से दूसरा टाइम जोन नहीं दे रही। फिर डायमेंशन आएगा कि चाय बागान टाइम जोन क्या है, फिर डायमेंशन आएगा कि भारत सरकार भारत को भारत बनाए रखने के लिए क्यों इस स्थान में दूसरे टाइम जोन को अवॉइड कर रही है। हम क्या चाइना को कॉपी करते हैं? क्या हम उस देश की तरह डिक्टेटर हैं? आंसर is no, but फिर भी हम एक टाइम जोन मेंटेन करते हैं। पढ़ेंगे आप कारण geography optional में, डिटेल में, इन डेप्थ में। इतना ही नहीं, अगर मैं आपसे केवल यह प्रश्न करूं कि डियर मुझे इस बात की जानकारी दें कि वास्तविकता में जो भारत का संघवाद है, कितना ब्यूटीफुल ये प्रश्न है, इमेजिन करिएगा, भारत का जो संघवाद है यानी कि जो यूनियन का स्ट्रक्चर है भारत में, ये कैसे भूगोल से प्रेरित है, कैसे ज्योग्राफी से, हमारे भू राजनीति से इस स्ट्रक्चर का जन्म हुआ है। तो मैं स्पष्ट तौर पर बताऊं तो हमारी पार्लियामेंट्री सिस्टम या हमारी संसदीय शासन प्रणाली वास्तविकता में हमारी ज्योग्राफी से ही डिसाइड हुई थी। यानी कि हम यूएसए की तरह अपना जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है उसे डिसाइड नहीं करते, हमने अपने अलग तरीके से क्यों करा उसके पीछे का कारण है कि हमारा भूगोल अन्य देशों से अलग है, हमारी ज्योग्राफी अन्य कंट्री से अलग है। अगर आप इस ऑप्शनल को चुनना चाहते हैं, यहाँ मैंने बहुत ही सरल शब्दों में आपको वो टॉपिक समझाने का प्रयास करा जो आप डिटेल में पढ़ने वाले हैं। क्यों? बिकॉज आप सिलेक्ट करेंगे ज्योग्राफी अर्थात भूगोल को अपना वैकल्पिक विषय। यह आपको प्री में तो सहायता करेगा ही, वो 35% क्वेश्चंस जो अदर स्टूडेंट के लिए शायद बहुत बड़ा एक हर्डल हो, एक समस्या हो उसे समझने की, आपके लिए यह आसान होगा। रीजन इज आप चुन रहे हैं geography as a optional subject. So अगर आप ज्योग्राफी को अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट बनाना चाहते हैं, हिंदी माध्यम में इसे पढ़ना चाहते हैं, अच्छे मार्क्स गेन करना चाहते हैं, तो आप हमारे साथ हमारे बैचेस में जुड़ सकते हैं। 31 मई से भाई क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, पहली बात। दूसरी बात, आप इसमें जब एनरोल करना चाहते हैं तो आप केवल इतना करिए कि आप ए के लाइव कोड का ए के एल आई वी ई इस कोड का यूज करिए और इस कोर्स को दी गई प्राइस अर्थात 15,999 की कॉस्ट पर आप ले सकते हैं। आपको इसके अलावा बहुत किसी अदर संसाधन की आवश्यकता नहीं होगी, एक आधा आधा एटलस लगेगा भाई, इसके अलावा नथिंग मोर। सो इस उम्मीद के साथ कि डियर मैं आने वाले समय में आप सभी आईएएस एस्पिरेंट्स को इन बैचेस में देखने वाला हूं, मेरे साथ ज्योग्राफी पढ़ते हुए देखने वाला हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।